नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में वेदांता स्टॉक को डिस्कस करने वाले हैं। और इस समय वेदांता स्टॉक को अगर आप टेक्निकली देखें तो एक मेजर सपोर्ट को रिस्पेक्ट करते दिख रहा है। आज अगर इस स्टॉक में देखेंगे तो लगभग आज की जो तेजी दिखी वो लगभग दो परसेंट की दिखी। और आज ये वेदांता स्टॉक ही नहीं, जो ये पूरा मेटल सेक्टर ही है वो हमने देखा कि लगभग दो से पांच परसेंट तक की तेजी में दिखी। और जो टाटा स्टील जैसे स्टॉक थे उन सभी स्टॉक ने लगभग लगभग टाटा स्टील में पांच परसेंट तक की तेजी दिखी। तो इस स्टॉक में जो तेजी रहा उसके पीछे के क्या ट्रेंड रहे, जो एक्चुअल रीजन रहा इस तेजी का, वो क्या रीजन रहा और आगे के खबर को समझे। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। इस समय एक बड़ी खबर इसके इलेक्टोरल बॉन्ड के पेमेंट को लेकर के हमने देखा। यहाँ देखेंगे तो three amongst top five electoral bond purchase faced ED income tax and investigation, जिसके कारण इस स्टॉक ने भी लगभग 400 करोड़ के जो है बॉन्ड, इलेक्टोरल बॉन्ड 410 करोड़ के बाइंग करे थे। इसको तो हटा देंगे। इस समय यहां देखेंगे टाटा स्टील स्टॉक जैसे चार परसेंट की तेजी दिखी। क्या कारण रहा? China industrial output growth lifts metal, जिसके कारण पूरे मेटल सेक्टर में ही तेजी दिखी है। और यहाँ इस एडिटोरियल को भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, पूरा एडिटोरियल को। वेदांता में क्या व्यूज है? वेदांता के रिसेंट के कुछ बड़े अपडेट्स नहीं है, ये कॉमन अपडेट्स दिख रहा है सिक्सटीन मार्च का, लिस्टिंग ऑब्लिगेशन और डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट को लेकर के। इसके अलावे देखें तो डिलीवरी बेटर दिख रही है, जो टेक्निकल ट्रेंड है वो अभी भी निगेटिव दिख रहा है, लेकिन अच्छी बात यह है कि सेक्टर के कंपैरेटिवली स्ट्रांग है, सेक्टर को आउट परफॉर्म करते दिख रहा है। आज का वॉल्यूम 72 लाख का। और वेदांत, वेदांता के शेयर को देखें, इससे पहले एक बार मेटल सेक्टर देखें तो अपने मेजर सपोर्ट, यहाँ जो सपोर्ट है इस सपोर्ट को कंटिन्यूअस रिस्पेक्ट करते दिख रहा है और यहाँ से एक reversal again all time high की तरफ दिख रहा है। वेदांता में हमने क्या कहा कि ये बड़ी गिरावट नहीं दिख सकता है, अगर आप चाहें तो ये एक डिमांड जोन ही है। और यहाँ देखेंगे 200 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया, रिवर्सल गया, थोड़ा यहाँ बहुत सप्लाई दिख सकता है। तो इसीलिए जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो 290 के ऊपर के ट्रेंड को कैप्चर कर सकते हैं फॉर टारगेट ऑफ 320, 360 और 400, ये शॉर्ट टर्म ट्रेडर का। लेकिन अगर आप पोटेंशियली होल्ड कर सकते हैं नियर अराउंड टू ईयर, तो ये एक डिमांड जोन है। यहाँ देखेंगे काफी सस्टेन नहीं किया, पहला डिमांड जोन है 244 से लेकर के लगभग 66 के बीच में और दूसरा 220 से 30 के बीच में। 220 के नीचे ही वीक होगा। ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है और पोटेंशियली 600 तक के टारगेट नेक्स्ट।